हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम लेसन नंबर सिक्स सादी का सपना की बुक करेंगे। तो आइए देखते हैं पेज नंबर फोर्टी वन। लिखित, सबसे पहले है लिखित। दिए गए प्रश्नों के उत्तर में टिक का निशान लगाओ जो सही है। क, शादी सादी कहाँ रहता था? शिराज में, महल में, इराक में। तो सबसे पहली ऑप्शन जो है वो है राइट, शिराज में। ख है, सादी को आसमान में क्या नज़र आया? सूरज, चांद, सितारे। तो सादी को आसमान में क्या नज़र आया था? चांद। ग है, सादी बड़ा होकर क्या बना? कहानीकार, लेखक या कवि। तो सादी बड़ा होकर क्या बना था? कवि। तो थर्ड ऑप्शन जो है वो सही है। उसके बाद देखिए पेज नंबर फोर्टी टू, भाषा ज्ञान। इसमें सबसे पहले है सर्वनाम। तो इसकी जो डेफिनेशन है वो आ सकती है। सबसे पहले हम डेफिनेशन करेंगे। सर्वनाम क्या है? उदाहरण दो। संज्ञा की जगह पर आए शब्दों को सर्वनाम कहते हैं, जैसे मैं, वह, तुम्हें, इसे, अपना। तो संज्ञा, संज्ञा क्या है? नाउन। तो हम किसी का नाम ना लेकर उसकी जगह पे जो शब्द हम प्रयोग करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? सर्वनाम। जैसे वह, राम आ रहा है, तो राम क्या है? संज्ञा। तो राम की जगह पर अगर हम बोल दें कि वह आ रहा है, तो वह क्या है? सर्वनाम। तो संज्ञा की जगह आए शब्दों को क्या बोलते हैं? सर्वनाम। तो राम की जगह हमने क्या लगा दिया? वह। तो ये है संज्ञा की जगह आए शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। दिए गए अनुच्छेद में सर्वनाम शब्दों को रेखांकित कीजिए। सादी अपनी आंखें आसमान में गड़ाए हुए था, तो इसमें सर्वनाम कौन सा है? अपनी। वह चांद देखने की कोशिश कर रहा था, तो यहाँ पे सादी की जगह पे आया है वह, तो ये वह क्या है? सर्वनाम। अचानक उसे चांद नजर आया, अचानक सादी को चांद नजर आया, तो सादी क्या था? संज्ञा। तो अब संज्ञा की जगह, सादी के नाम की जगह पे हमने लगा दिया अचानक उसे चांद नजर आया।
वह दौड़ता हुआ, वह क्या है? सर्वनाम। दौड़ता हुआ अपनी माँ के पास आकर बोला, वह और अपनी क्या है? सर्वनाम। अम्मी मुझे चाँद दिख गया, मुझे क्या है? सर्वनाम। आपने कहा था कि ईद से पहले मेरे जूते दिला देंगी, इसमें आपने और मेरे क्या है? सर्वनाम। आगे देखिए नंबर टू, कोष्टक कोष्टक में से उचित सर्वनाम शब्द छांटकर खाली जगह भरिए। इधर ऑप्शंस दी हैं। जब वह बहुत छोटा था तब डैश पिता का देहांत हो गया। तो आप बिना ऑप्शंस के ही ट्राई करें क्वेश्चन करने की। तो सादी के पिता की जगह क्या है? उसके पिता का देहांत हो गया, जो सही सर्वनाम है। सादी बोला, अम्मी डैश नए जूते अभी तक नहीं आए, मेरे मैंने, तो मेरे नए जूते अभी तक नहीं आए। रात को बिस्तर पर लेटकर वह जूतों के बारे में सोचने लगा। वह मुझे, तो इसमें क्या आएगा? वह। सादी ने डैश माँ को सपने की सारी कहानी सुनाई, अपनी या अपना, अपनी माँ को। डैश किसी न किसी तरह अपने लाडले बेटे की हर ज़रूरत को पूरा कर रही थी, तो उसने या वे, वे आएगा इसमें। आगे देखिए, आओ कुछ नया करने पे करें, में भी कुछ क्वेश्चंस हैं, जैसे दिए गए संकेतों के आधार पर त्योहारों के हमने क्या लिखने हैं? नेम लिखने हैं, ये आप सबको पता है। दीप जलाते हैं और खील बताशे बांटते हैं, कब? दिवाली पर। उसके बाद है आग जलाकर भांगड़ा करते हैं और रबड़ी मूंगफली आदि बांटते हैं, कब? लोहड़ी पर, लोहड़ी के त्यौहार पर। राखी बांधते हैं और मिठाई खाते हैं, रक्षाबंधन। नेक्स्ट है रंग लगाते हैं और गुझिया खाते हैं, कब? होली पर। सेवैयाँ खाते हैं और गले मिलते हैं, कब? ईद पर। सबसे पहले दिवाली, लोहड़ी, रक्षाबंधन, होली और ईद। तो ये था आपका बुक बुक वर्क। ये आपने अपनी अपनी बुक्स में अच्छी हैंड राइटिंग में करना है। Thank you, have a good day.